नमस्ते मैं हूँ मानत समर्थ और अगर आप में से किसी को भी सेक्स रिलेटिट कोई भी प्रॉलम है तो फिर आपको परिशान होने की या घबराने की बिल्कुल ज़रूत नहीं है क्योंकि आप अकेले नहीं हैं इस दुनिया में हर चार में से एक मेल को ये प्रॉलम है बड़े बड़े IVF Center यह बताते हैं कि कितनी तेजी से यह sex-related प्रॉलम यानि कि नपुनसक्ता importance हमारी इंडिया में हमारे देश में बढ़ रही है आईरुवेद के इसाब से जो importance होती है नपुन सकता होती है ये 6 प्रकार की होती है लेकिन आज हम इस वीडियो में जो main 3 तरह की problem है sex related उसकी बात करेंगे तो पहली जो problem है वो है erectile dysfunction जिसकों की तनाव की कमी यानि कि penis में तनाव की कमी इसको बोलते है erectile dysfunction ये पहली problem है जो main problem है दूसरी problem है premature ejaculation यानि कि शिग्रपतन ये दूसरी main problem है और तीसरी problem है low sperm count यानि कि शुक्रानों की कमी तो ये तीन major और main problem है जिस problem को आज हम इस वीडियो में discuss करेंगे तो आये जानते हैं कि जो नपुन सकता है importance है इसके causes क्या है कारण क्या है और इसका treatment क्या है और अभी मैं बताऊंगा कि ये जो आप दो report देख रहे हैं एक ये report है और इसी patient की ये report है इस patient के sperm count था वो 42 million के करीब था शादी को दो साल हो गए थे लेकिन इनकी wife जो है वो pregnant नहीं हो रही थी because इनका जो शुक्रानों थे इनका sperm count था वो बहुत लो था लेकिन इन्होंने एक महिने की treatment के बाद के वर डाइट प्लान चेंज करके कुछ आरुवेदिक चीजे यूज करके इनको जस्ट वन मन्द में जो रिपोर्ट देखेंगे यह 42 million से 82 million जो इनके sperm count हो गए तो कहने का मतलब यह है कि बहुत असानी से आप इसको घर पर बैठे online treatment लेकर या खुद से भी आप इसको ठीक कर सकते हो तो आज हम इसी वीडियो में यही जानेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे कि erectrial dysfunction यानि की तनाव की कमी यह क्या होती है देखे जो तीनों problem है तीनों अलग-अलग problem है तो अगर हम बात करते हैं कि erectrial dysfunction क्या होता है अगर कोई भी इनसान physical relation बनाना चाहे लेकिन उसके penis में erection नहीं है यानि की तनाव नहीं है तो इसको बोलते है erectile dysfunction यानि की तनाव की कमी और दूसरी जो होती है वो होती है premature ejaculation इसका क्या मतलब होता है जिसकों की हिंदी में शिगर पतन बोलते है कि जब भी कोई इनसान physical relation बनाना चाहता है sexual relation बनाना चाहता है तो erectile dysfunction की problem उससे नहीं है यानि कि उसकी penis में erection है लेकिन वो जैसे ही sexual relation बनाता है तो तुरंत वो discharge हो जाता है उसको बोलते है premature ejaculation यानि कि जितना proper time उसको hold करना चाहिए था उतना वो hold नहीं कर पाता और जल्दी discharge होता है जिसको बोलते हैं शिगर पतन ये दूसरी problem है तो आये जानते हैं कि जो erectile dysfunction यानि कि तनाव की कमी और premature ejaculation यानि कि शिगर पतन इसके कारण क्या है कि जब तक हम कारण को जान नहीं पाएंगे तब तक हम इसका इलाज नहीं कर पाएंगे और तब तक हम अपने आपको ठीक नहीं कर पाएंगे तो अगर हम इसकी बात करते हैं इसके कारण क्या है तो सबसे पहला कारण है वो है stress and anxiety यानि कि अगर आपको बहुत ज़्यादा stress है बहुत ज़्यादा anxiety है तो यह sex related problem आपको रहेंगी रहेंगी हमारे पाँ जितने भी patient आते हैं उसमें mostly patient ऐसे हैं जो IT सेक्टर से हैं उनको बहुत tension रहती है बहुत stress रहता है हमेशा गर में बैठे रहते हैं मशीन के आगे बैठे रहते हैं कोई physical activities नहीं होती बहुत ज़्यादा work pressure है बहुत ज़्यादा load है जिस वज़े से उन्हें stress और anxiety है जिसकी वज़े से इनको यह problem आ रही है इसमें सबसे जो major problem है वो होती है poor blood circulation देखिए एक बड़ा simple सा process है कि जब भी कोई male एक physical relation बनाना चाहता है sexual relation बनाना चाहता है तो brain जो heart को है वो signal देता है और heart बड़ी तीजी से blood supply करता है penis को तो अगर किसी का blood circulation poor है यानि कि blood supply जो है जो blood vessel है उसमें supply circulation ठीक नहीं है तो समझे कि उसे यह problem होनी ही होनी है और इसके जो reason होते हैं poor blood circulation के वो होता है smoking अगर वो करता है drinking करता है किसी को diabetes की problem है तो भी problem होगे कि उसका खून जो है वो काफी गाढ़ा हो जाता है किसी को heart disease है वो भी दवाईयां लेता है और वो दवाईयां उसके heart के heart को बड़ा weak करती है उसके heart को कमजोर कर देती है slow चलता है जिसकी वज़े से blood का flow ठीक नहीं रहता या जिसको obesity यानि कि मोटापा होता है उसका भी blood flow ठीक नहीं रहता तो यह जो चीजे होंगी इसकी वज़े से यह पूरा blood circulation होता है जिसकी वज़े से यह problem आती है और तीसरी problem है यह है low testosterone problem यह एक hormone है और यह hormone का level जब कम हो जाता है तब यह problem आती है यह hormone कम क्यों होता है एक तो age factor की वज़े से होता है कि जैसे जैसे age बढ़ती है यह hormone का level कम हो होने लगता है या कोई insuri है को infection है उसकी वजह से कम होता है कोई Ilopathy medicine ले रहा है उसकी वज़े से कम होता है खास कर जो blood pressure की medicine ले रहा है या anti-dep Михया ले रहा है medicine या anti-a 거예요 medicine medicine ले रहा है जिसकी वजह से यह सब पॉलम हाती है इसके लावा sleeping problem की वजह से भी दिक्कत आती है सेक्सियल प्रॉलम आती है क्योंकि जब sleeping प्रॉलम होती है तो हमेशा बाडी में और टायडनेस की वजह से जो पूर blood flow होता है यानि कि blood circulation हमारी बाडी में ठीक से नहीं होता और मैंने आपको शुरू में बताया कि blood circulation की वज़े से poor blood circulation की वज़े से ये erectile dysfunction की problem आती है और इसकी वज़े से premature education की problem आती है इसके अलावा एक और major problem है जिसको बोलते है masturbation वैसे तो allopathy doctor या बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि masturbation एक natural processes में कोई दिक्कत नहीं कोई परिशानी नहीं है लेकिन अरुवेद में हमेशा अपने सर्मन को अपने विरे को और अपने स्पम को हमेशा संग्रे करने के लिए यानि की रखने के लिए ठीक से रखने के लिए बताया गया है ताकि जो बीज अच्छा होगा तब ही आपकी संतान अच्छी उत्पन होगी तो यह जो मास्टरबेशन है यह एक गलत पैक्टिस है और इससे दूर रहना चाहिए हमारी बाडी में हम जो भी भी कुछ खाते हैं अच्छा है बुरा है जो भी कुछ खाते है उस खाने से रस बनता है रक्त बनता है मास मेद अस्थी मज़ा शुक्र यह साथ तरह की और आठवी धातु बनती है अरुविदय के साथ जिसको बोलते है ओज ओज का मतलब होता है इम्मेनिटी और अगर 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 मास्टरबेशन करता है तो आप समझें कि वह अपनी इम्मेनिटी को वीक करता है और इसकी वज़े से कई सारे उसको प्रॉलम्स आती हैं दूस अगर कोई बहुत ज्यादा मस्टरबेशन करता है तो उसका जो सिमन है यानि कि वीरे है वो पतला हो जाता है थिन हो जाता है जिसकी वज़े से प्रॉलम्स होता है जिसकी वज़े से नाइट फॉल होता है अब यह जो मैंने आपको बताया जो सिमन होता है जो वीरे होता है वो गाढ़ा होना चाहिए, वो ठीक होना चाहिए, जिसको भी प्रॉलम होती है, प्री मेचुर एजुकुलेशन की, उसमें में प्रॉलम यह है, यह मैं आपको एक्जाम्पल से जाता हूँ, देखिए, अगर आपका सिमन आपका वीरे बहुत पतला होगा, पानी की तरह है, त प्री मेचुर एजुकुलेशन इसलिए होता है, क्योंकि वो जिसमन आपका वीरे है, बहुत पतला हो गया, जिसके विसे आता है, तो अगर वो सिमन वो वीरे गाढ़ा है, तो फिर प्री मेचुर एजुकुलेशन नहीं होगा, और आप प्रॉपर टाइम लेंके, और प्रॉलम जो यहाँ पर डिस्क्स करने हमें, वो है लो सिमन काउंट, यानि कि शुक्राणों की कमी, जो शुक्राणों की कमी है, इसकी वज़े से क्या होता है, कि कई बार आप देखेंगे, कि एरेक्टायर डिस्वंक्शन की कोई प्रॉलम नहीं है, एरेक्शन ठीक हो रहा यानि कि sperm count जो है, बहुत लो है, जितना होना चाहिए उतना नहीं है, तो इसका जो reason होता है, इसका reason एक तो होता है, कि उसके productive track में कहीं न कहीं blockage है, productive track में blockage होने की वज़े से, हापर sperm नहीं निकल पाता, दूसरा, low hormone level की वज़े से भी शुक्राणों में कमी होती है, तीस हुआ है तो उसकी वज़े से भी sperm count बहुत लो हो जाते है या किसी को गरम पानी से नहाने के आदत है तो गरम पानी में बैठने से, गरम पानी में नहाने से भी sperm count low होते है तो इसलिए ध्यान रखें कि आप 39 डिग्रे से ज्यादा से स्पानी से ज्यादा ना नहा है नहीं तो उसकी वज़े से भी sperm count लो होते हैं तो अभी हमने तीनों प्रावलम के बारे में बात करा प्रीमेचर आजूक्रेशन के बारे में बात करा हमने बात करा है एक सेक्स स्पेसलिस्ट के पार जाता है और यह जो सेक्स स्पेसलिस्ट होते हैं यह ऐलोपेद के भी हो सकते हैं आरुवेद के भी हो सकते हैं यूनानी के भी हो सकते हैं, मौसली लोग आरुवेद और युनानी वालों के पास भी जाते हैं, लेकिन ये जो आरुवेद और युनानी वाले होते हैं, ये बेसिकली क्या करते हैं, सौन भस्म, शिलाजीत, जाफरान, कस्तूरी और अंबर, इनके नाम पे, वो आपको कुछ चूरन बना क और पुडिया में करके, अकसर लोग ऐसा करते हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा है, अकसर जो आरुवेद और युनानी वाले होते हैं, वो अकसर ये जो एलोपेद की दवाईयां होती हैं, सक्स टैबलेट होती हैं, ये टेडलाफिल और व्यग्रा, इसको पीस कर उसको पु कि अगर आप किसी से भी अपना इस तरह का इलाज करा रहे हैं, चाहे वो युनानी हो, चाहे वो अरुवेदा हो, और अगर आपको वो ये दवाई देता है, कुछ इस तरह के दवाईयां देता है, तो आपको कैसे पैचारना है कि ये दवाई सही है या गलत है, यहाँ पर म अगर आपका ए्रेक्शन शुरू हो जाता है तो समझे कि वो ठीक नहीं है अगर आपका बीपी बनने लगता है तो समझे दोई ठीक नहीं है अगर आपका सिर्भारी होने लगे आँखे लाल होने लगे नाक आपके जाम होने लगे कान आपके गरम होने लगे और relation बनाने के बाद अगर आपको weakness लगे, कमजोरी लगे तो समझे कि जो दवाई जो आरुवेद के नाम पर या यूनानी के नाम पर आपको दी गई है ये दवाई सही नहीं है अलोपेद तो सही है ही नहीं लेकिन उसके अलावा भी अगर कोई आरुवेदिक या यूनानी दवाई लेकि आपको ये सिम्टम्स आते हैं तो समझे कि वो गलत दवाई है अगर कोई दवाई आरुवेदिक होगी, औरजनल होगी, सही होगी तो ये कोई भी सिम्टम्स नहीं आएंगे इसका मतलब आपको तुरंत रिजलर्ट नहीं दिखेगा आपका बीपी कभी नहीं बढ़ेगा आपका सिर भारी नहीं होगा आपकी आखे लाल नहीं होगी आपके नाक जाम नहीं होगा आपके कान गर्म नहीं होगए और relation बनाने के बाद आपको हमेशा freshness लएगी, addition बनाने के बाद कभी आपको weakness नजर नहीं आएगी तो अगर ये आप विशेध ध्यानक है, जब भी आप किसी से इसका treatment करा है तो जैसा मैंने आपको बताया कि जब भी ये कोई दवाई देते हैं, ये दवाई क्या करती है आपके blood flow को temporary increase कर देती है, ये जो दवाईयां हैं, आपके blood flow को बढ़ा देती है जब blood flow बड़ी तेजी से बढ़ेगा तो मने आपको पहले बताया था कि blood flow, poor blood circulation की problem है फिर आपको erection की problem नहीं आएगी, लेकिन ये आपके heart, kidney, liver, ये तीनों को damage करता है अगर आप इस तरह की दवाईया लेते हैं, आपकी eyesight को weak करता है, आपकी memory को loss करता है तो हमेशा ध्यान लखे हैं कि आप इस तरह की कभी भी कोई दवाईय ना लें, जिसकी वज़े से वो सब symptoms आएं और जिसकी वज़े से आपको ये kidney, liver और आपका heart damage हो, जिसकी वज़े से eyesight और आपकी memory loss हो, इसका आप विशे ध्या रखें अब हम बात करें अपने हाँ के treatment की, भारत Pathy Healthcare ये हमारा एक online wellness platform है, जहां पर हम ये सारे acute और connect disease का online treatment करते हैं हमारे साथ जिवज़े हो जितने भी experience, 20-24 साल के जो आरिवेदा चाह रहे हैं, BMS doctors हैं, BBS doctor हैं, Electro-Hermiopathy doctor हैं, ये सब doctor हैं, इनका अपना experience के हिसाब से और personal जो experience है, उसके हिसाब से हम उसका treatment करते हैं, और इसलिए बहुत आसानी से patient ठीक होते हैं तो आप हम बात करते हैं कि जो हम जो treatment करते हैं, जो एक्टेयल dysfunction की कमी की वज़े से या premature ejaculation का हम जो treatment करते हैं, उसके बारे में आपको बताता हूं कि अगर आपको किसी को भी दिक्कत है, तो आप भी ये कर सकते हैं आसानी से, उसके लिए करना ही आपको ये, सबसे पहले, इसका लिंक मैंने description में दे दिया है, आप उसे देखिए, डियाइपी डाइट कैसे आपको लेनी है, डियाइपी डाइट शुरू किजिए, ध्यान आपको ये रखना है कि जो plate 1 है, यानि कि जो salad है, वो आपको शाम को सूरज छिपने के बाद नहीं खाना है, ये आपको ध् झा-प्षइद मकर्धष पांच-Gram शाहिए, अबरख भस्म पांच-Gram शाहिए, वंग भस्म आपको 5-Gram शाहिए, लो भस्म पांच-Gram शाहिए, शीला जीट आपको 10-G남 चाहिए और उटगन बीच के 20-gram चाहिए ये जो आप सब चीजो कर लिजिए, करने के बाद इसको क डालना है जिससे वह सब चीज ठीक से गीला हो जाए ठीक है पेस्ट बन जाए उसका बहुत ही बतलब सॉलिड सा पेस्ट बने उतना रस चाहिए वो डालिए डालने के बार चले के बराबर इसकी सब की गोलियां बना ले और गोलियां बनाने के बाद आपको ये गोली सुबह शाम रात को खाने के एक घंटे के बाद एक गोली रोज खानी है या तो गरम दूस से ले सकते हैं या गरम पानी से ले तक अगर दूस से लें तो एटू गाय मिल्क होना चाहिए वरना गरम पानी से भी आप ले सकते हैं अरुवेद में अक्सर जो ये दवाईयां दी जाती है वो गाय के दूसरे दी जाती है, तो इसलिए मैंने आपको यह बताया, कम से कम इसको आप 2-3 महीने जरूर करें, खटी चीज, मिर्च, मसाले वाले भोजन यह आपको नहीं लेना है, तो इतना आपको ध्यान लखना है, यह जो आप देख रहे हैं, इतना आपको ध्यान लखना यह जो टीटमेंट में आपको बता रहा हूँ, यह है लो इस्पम काउंट का, सबसे पहले वही आपको डियाईपी डाइट लेनी है, जिसका लिंक मैंने डेस्क्रिप्शन में दे दिया है, और आपको संसेट के बाद प्रेट नमबर वन, यानि कि वो सलाथ नहीं लेना है, खटी चीजे आपको नहीं खानी है, इसके बाद अरुवेदिक चीजे जो हैं उसमें असगंद यानि कि अश्वगंदा, अश्वगंदा का जो पौडर होता है, बो लें 100 ग्राम, सफेद मुस्ली 100 ग्राम लें, गोखरू लें 100 ग्राम, सालम पंजा 100 ग्राम है, सालम मिश्र लें, लेने के बाद इन सब को पीसकर पौडर बना लें, पौडर बनाने के बाद आपको पांच ग्राम, यानि कि एक चम्मच रोज शुबह खाना खाने के बाद, इसको गरम दूद से लेना है, दूद एटू गाय का, यानि कि देशी गाय का होना चाहिए, नहीं दूद ल कोई बिमारी है कोई दवाई ले रहे हैं तो फिर यह सब treatment खुद ना करें यह किसी आरुवेदा चाह रहे के BMS डॉक्टर के अंडर में करें या किसी और डॉक्टर के यह बहुत फायदेमंद है, इस food को वो जरूर लें, जैसे मसूरदार, मसूरदार में पॉलेक असीड होता है, इस दाल का पानी पीए, यह बहुत फायदेमंद होगा, इसके अलावा, zinc food जैसे beans हो गया, oats हो गया, मुफली, तिल लासुन, यह जरूर अपनी diet में शामिल करें, इसके अलावा omega 3 fatty acid के लिए 3-4 अकरोट वो रोज खाएं, उनको बहुत फायदा होगा, और ध्यान यह रखे हैं कि रात में सोते समय, tight underwear ना पहनें, और रात में jeans पहन के ना सोएं, मतलब टाइट कपड़े जितने कम पहनेंगे, उतना वो फायदा होगा उन्हें, और उसक इसमें आपको 2-3 महिने के अंदर बहुत अच्छा result मिलेगा अगर आप यह सब करते हैं, और अगर आपने यह सब ठीक से किया, तो कुछ ही महिनों में आप दुनिया के most happiest couple बनेंगे, यह मेरा आपसे वादा है, मुझे उम्मीद है एक वीडियो आपको बहुत अच्छी और आपको detail WhatsApp कर दी जाएगी हमारे office से, या आप मेरी website www.manussummer.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com.com. वीडियो को देखने के जल्दी मिलते हैं, एक नई प्रावलम उसके solution के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रख रहे हैं, अपने परिवार का ध्यान रख रहे हैं, मिलते हैं, तब तक, दोशकार.